हाई दोस्तो जैसे किसना रादेरा देख कही से कई आप लोग उम्मेद करते हैं आप लोग दोस्तो ंगे सुरू सत आई levar को ठंडा लग रहे है ती जारियाम ठंडा ठंडा लगता पानी चलना इंके खेत बौँवा आई बार देक काला धान देख रहा सेख रहें पुरा खेत्य के चावल भी काला होगा देख़ रहें पूरे इसको काला नमक बोलते हैं तेहात में हर जब काला नमक ही बोलते हैं कितनी अच्छी फसल हुई है काला नमक नमक ब्लेक साल्ट और आज हमारे गणह को परणे सो गया है और आज हमारे घर पर बन रहा अच्छा पोकन इस्यूंगा पेठा वांटया हैokol सर इडब देखना भी लॉस्ट केला देख रहें इसको हम पूर रहे हैं अशको जा रहे हैं बनाने हम से हम आटा हाथ में रहे हैं अधे कॉपना रगणा इसको चंगा बन करें ढूर आधे बना रहे हैं कि दोस्तों है ठाहि पर लेखा ने कंब करें। बन रहे हैं बनाने के लिए टाल होता या किराई के डाल पानी में भीघ हो देते हैं दो चार गांटे पहले कि दाल सुखा रहता है तो जब गिला रहा तभी मिक्सर मसीन में या गाउं में जैसे सील लोड़ा उस पर पीसा जाता है इसमें मेर चला सून जो अपनी अपने उपर है जो मसला डाल लेते हैं वो डाल का फिर को जो चावल कांटा रहता है उसको गरम कर ढह lang की तरह ना तुसको पाणीं डालेंगे तो घिला ओ जागा ना तो इसको भाफ से पतेले जाएगा जो पीठा लीघा यह देख रहें नीचे दिखिए नीचे तरब आप रखा जाएगा उसको पानी में से भाफ निकले गा उसी बाफ के पानी से अब सारा इस्टिमेट बनकर रेडियो जाएगा देखिए वी जारा रखाने उसमें देख रहें है रख गया देखिए उसको ऐसे चूल पर आप रख देना अब बस उसको किसी से लगाए अब लगकड लगाई है उसके आज से वह भाप से बनकर रेडी हो जाएगा देखरें अभी देखिए इतना आटा बचा है फिर इसी बनाना है फिर वहाँ पर दोड़ा सा दाल बचा वहीं बनाएं के फिर बनकर उसको पकी जाएगा तो हम लोग खाएंगे फिर दोस्तों खाने का वीडियो आप लोगको दिखाते हैं अभी दोस्तों खाना बनकर रेडी हो गया है और हम लोग जाने देख रहे हैं देखिए बन गया निकल गया खाना हमारा जिस थालिम हुआ उसी में देख तक लिट तो, बाइ बाइ